नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम लोग South Asian University के एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बारे में बात करने वाले हैं MA International Relations के लिए। आपको कैसे प्रिपेयर करना है ये मैं वीडियो दो सेगमेंट में बांटूंगा। जो ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि हमारे 2024 CUET PG batch के पार्ट रह चुके हैं, उन्होंने अपना CUET PG paper दिया, उनका बहुत बेटर एग्जामिनेशन हुआ, तो उनको ये एग्जामिनेशन देना चाहिए नहीं देना चाहिए। और जो हमारे बैच के पार्ट नहीं है, क्योंकि दो ही सौ स्टूडेंट बैच के पार्ट हैं, तो और भी बहुत सारे you know like students जो हैं वो इनरोल कर रहे होंगे SAU के लिए, तो उनके लिए भी हम लोग Strategy डिस्कस करेंगे। और मैंने एक डेडिकेटेड वेबसाइट बनाया है SAU के एंट्रेंस एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन के लिए, आपको वहाँ से Free Materials मिलेगा, आपको वहाँ से पूरा गाइडेंस मैं देने की कोशिश करूँगा फ्री ऑफ कॉस्ट। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं SAU के बारे में बात करने वाला हूँ। तो SAU के बारे में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ सार्क नेशंस के जितने भी सार्क में आपके नेशंस हैं सबके स्टूडेंट्स आते हैं, तो आपको एक्सपोजर काफ़ी बेटर होता है। प्लस में आपके थाईलैंड के भी कुछ स्टूडेंट्स होते हैं, कुछ इंडोनेशिया के स्टूडेंट्स हो सकते हैं और कुछ अफ्रीकन नेशंस के भी स्टूडेंट्स होते हैं, तो एक्सपोजर काफ़ी बेटर होता है। आप अलग-अलग कल्चर के स्टूडेंट्स से मिलते हैं, क्योंकि जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, DU, JNU और BHU की हम बात करते हैं या फिर SAU की बात करते हैं, तो पढ़ाई कुछ खास नहीं होता। ऐसा नहीं कि कुछ खास पढ़ाते हैं जो कि आपके स्टेट यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ाते। खैर पढ़ाते तो कहीं नहीं है ना, स्टेट यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं ना JNU, DU ना BHU में पढ़ाते हैं। पढ़ना तो खुद से पड़ता है या हमारे जैसे जो टीचर्स हैं उनसे पढ़ना पड़ता है, तो ये तो अलग बात है। लेकिन मैं एक्सपोजर की बात करूं, जिस वजह से इंसान जो एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहता है, तो SAU को मैं काफ़ी बेटर मानता हूँ इंटरनेशनल रिलेशंस के लिए। इनफैक्ट अगर मैं JNU के कोर्स से तुलना करूँ PISM के कोर्स से, तो मुझे PISM से ज़्यादा बेटर SAU का इंटरनेशनल रिलेशन का जो कोर्स है MA का, वो ज़्यादा बेटर लगता है। SAU में एडमिशन लेना इस साल थोड़ा आसान हो गया है, क्योंकि पिछले साल तक SAU में मात्र 30 Seats था, केवल 30 सीट था वहाँ पे, और 30 सीट में से जो 50% जो सीट था, मतलब 15 सीट, ये इंडियंस के लिए रिजर्व था, यहाँ सिर्फ इंडियंस का एडमिशन होता। बाकी जो 15 सीट बचे उसमें बाकी अलग-अलग नेशंस के स्टूडेंट्स आते थे। अब ये सीट बढ़ाकर 90 कर दिया गया है, 90 कर दिया गया है। लास्ट ईयर भी हमारे बैच के 2-3 स्टूडेंट्स इसमें गए थे, तो एक तो अभी वहाँ पढ़ रहे हैं, बाकी एक ने DU में स्विच कर लिया। अब अपनी अपनी वजह होती है सबकी। तो अभी 90 Seats इसमें हो चुके हैं, तो इस बार काफ़ी एडमिशन मिलना थोड़ा सा आसान होगा। अगर कंपटीशन तो you know होगा ही, क्योंकि 45 Seats ही जो हैं अब वो इंडियंस के लिए हैं। बाकी मैं आपको सीट मैट्रिक्स अभी बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं SAU के एग्जाम पैटर्न के बारे में, नंबर ऑफ क्वेश्चन, Seats कितने हैं, सैंपल पेपर आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, everything I have provided on my website. PADHO TO AISE Exams, एक हमारा जो है ऑफिशियल वेबसाइट है PADHO TO AISE dot in, एक मैंने और एक जो है वेबसाइट शुरू किया है CUET dot co dot in. तो वहाँ पे आपको PADHO TO AISE Exams पे सभी चीज़ें देखने को मिलेंगी। ओके, तो यहाँ Strategy मैं डिस्कस करूँगा, फिर फ्री बुक्स आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं PADHO TO AISE Exams से। Free Notes भी जो SAU के लिए स्पेसिफिक नोट्स हैं आप उसको भी वहाँ से रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और फ्री क्विजेस भी मैं वहाँ प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा, 300 से 500 तक के क्वेश्चन मैं प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा वहाँ, जो आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले एग्जाम पैटर्न के बारे में बात कर लेते हैं और सैम्पल पेपर आप लोग कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको अगर इस वेबसाइट को एक्सेस करना है तो आपको अपने यूआरएल में लिखना होगा W W W dot C U E T dot co dot in. तो ये जो वेबसाइट है PADHO TO AISE Exams, यहाँ पे आप आ जाएंगे PADHO TO AISE Exams पे। एक PADHO TO AISE का ही पार्ट है, यहाँ पे मैं फ्री मटेरियल आपको प्रोवाइड करने के लिए कोशिश कर रहा हूँ CUET PG के लिए, यूजी के लिए, जितना मेरे से बन पाएगा, और बाकी आप पेड कोर्स में भी इनरोल कर सकते हैं। तो यहाँ अभी SAU पर आप जाकर क्लिक कर सकते हैं। SAU पर जब आप जाकर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे SAU के Sample Papers आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ जो Free Notes हैं SAU के उसको आप डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पे जो एंट्रेंस के लिए जो फ्री क्विज है SAU का आप उसको डाउनलोड कर पाएंगे, और SAU का एंट्रेंस का सिलेबस भी आप यहाँ से देख सकते हैं। देखिए SAU कोई अपना ऑफिशियल सिलेबस नहीं प्रोवाइड कराता MA International Relations के लिए, वह सिर्फ जो है सैंपल क्वेश्चन प्रोवाइड करा देता है कि देखो भाई दो चार क्वेश्चन इस तरह के हम क्वेश्चन पूछेंगे। बाकी 2016-18 में इसके क्वेश्चंस आते थे जब एग्जामिनेशन जो है वो ऑफलाइन होता था, तो उसी के बेसिस पर, और जो पिछले साल हमारे जो स्टूडेंट सक्सेसफुल रहे हैं या जिन्होंने पेपर दिया था उनके जो आपके इंफॉर्मेशंस होते हैं उसके बेसिस पर हम लोग एक सिलेबस को जो है प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो वहाँ पे मैंने सिलेबस को प्रिडिक्ट किया है। तो मिनिमम एलिजिबिलिटी तो आपको पता ही है, आपको 50% मार्क्स स्कोर करना पड़ेगा कम से कम, और 3 साल का बैचलर आपका होना चाहिए, आप किसी भी सार्क नेशन के हो सकते हैं, ये आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे फॉर्मेट क्या होगा, 2 घंटे का एग्जामिनेशन होता है, 70 क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे, एमसीक्यू क्वेश्चन होते हैं, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता। ओके, अब साथ ही साथ अगर हम बात करें तो टोटल 90 Seats इस बार से हो गए हैं। पहले Seats कम थे, पहले 30 थी जैसा कि मैंने आपको बोला। इंडियन एप्लीकेंट्स के लिए 45 Seats हैं, so this is what you need to know. And you know for other students who are from Afghanistan, Bhutan, Maldives, Sri Lanka and Nepal, they could see that what seats have been given to them in the proportion. उसके बाद अगर मैं टेस्ट सेंटर्स की बात करूं इंडिया में, तो जैसे जामिया मिलिया इस्लामिया के टेस्ट के लिए आपको दिल्ली ही जाना पड़ेगा, उसका कोई अलग टेस्ट सेंटर नहीं है। अब यहाँ पे टेस्ट सेंटर जो है आपका इतना सारा टेस्ट सेंटर है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जैसे रांची भी टेस्ट सेंटर है, राइट, या रायपुर भी, लेकिन अगर रांची में अगर ठीक ठाक स्टूडेंट्स नहीं हो पाए, अगर मान लीजिए दस ही लोगों ने फॉर्म भरा पॉलिटिकल साइंस का, क्योंकि बहुत सारे लोग तो जानते भी नहीं SAU के बारे में, तो अगर मान लीजिए दस ही लोग ने फॉर्म भरा रांची में, तो फिर उनका सेंटर पटना दे देगा, क्लब कर देंगे स्टूडेंट्स को, ओके। या फिर पटना में भी कम लोगों ने भरा तो कलकत्ता दे देगा, पटना और रांची के लोगों को क्लब करके। लेकिन हाँ, ज़्यादा चांसेस है कि जहाँ जहाँ इसने अपने टेस्ट सेंटर लिखे हैं वहाँ पे अपने ये टेस्ट सेंटर प्रोवाइड कराता है। तो ये आप यहाँ से टेस्ट सेंटर देख सकते हैं। आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आप सैंपल पेपर डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ फुल पेपर है, कुछ सैंपल पेपर है। डाउनलोड लिंक यहाँ पे है, आप जाकर उसको डाउनलोड कर सकते हैं। फिर अगर मैं पीछे जाऊँ तो यहाँ Free Notes जो है आप कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। यहाँ से Free Notes देखिए आपको मिल जाएगा। Free Notes जो SAU स्पेसिफिक जो नोट्स है वो आप इसको रीड कर सकते हैं यहाँ से और अपने कॉपी में नोट्स बना सकते हैं, ओके। उसके बाद यहाँ पे आपको फ्री मटेरियल है। फ्री मटेरियल आपको अगर डाउनलोड करना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं कि you know sir book list आप बता दीजिए। अगर मैं भाई आपको बुक लिस्ट बता दूंगा ना तो बुक लिस्ट आप पढ़ नहीं पाओगे उसको, क्योंकि आपको बुक पढ़ने के लिए, समझने के लिए भी आपको कुछ प्रीरिक्विजिट नॉलेज चाहिए होता है। When I was in my you know like undergrad, so I was also unable to understand the books very thoroughly because they are tough. Political science is called science because it is really conceptual. That is why it is called science. You know, it, like this is not the history that you are reading and you are understanding the context. There are a lot of logic and reasoning you need to apply while studying the political science. So that is one more factor. But बहुत सारे लोग पूछते हैं, तो देखिए आप वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट का ब्रायन नेल्सन का बुक है, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ से पॉलिटिकल थ्योरी जो है एंड्रू हेवुड का आप डाउनलोड कर सकते हैं। कॉम्पेरेटिव पॉलिटिक्स का बुक ये मेरा फेवरेट बुक है, ये हेग, हेग का बुक है, ये इस, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ये भी बहुत बेटर बुक है। इंटरनेशनल रिलेशन थ्योरी जो है ये बुक हम लोग डीयू के रीडिंग्स में मास्टर्स में पढ़ते थे, बहुत अच्छी बुक है, इसमें सारी थ्योरीज यहाँ आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और विजन 365 का जो इंटरनेशनल रिलेशन का जो, जो आपका पीटी का मटेरियल आएगा आप उसको एक बार ज़रूर पढ़ लेंगे, इसके बारे में मैं आगे बात करूंगा। अगर आप हमारे CUET PG Batch 2025 में इनरोल करना चाहते हैं, अगर आप अभी प्रिपरेशन शुरू करना चाहते हैं, तो इस बार CUET PG Batch में सब नोट्स से क्वेश्चन आए हैं जो मैंने आपको पढ़ाया है, तो आप उसको भी देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके। और ये CUET PG 2024 batch का रिव्यू है, अभी जो पेपर स्टूडेंट्स देकर आए हैं। तो चलिए उसके बाद हम लोग आगे Strategy पर डिस्कस करते हैं। अगर, अगर मैं क्विज की बात करूं तो आप समझ गए होंगे क्या पैटर्न है। आप यहाँ से भी you know like quizzes ये सब जाकर होवर करके देख सकते हैं। तो सभी चीज़ें आप अगर एक बार वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको सभी चीज़ें मालूम लग जाएंगी। यहाँ से एंट्रेंस का सिलेबस आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्विज देख सकते हैं। यहाँ मेनली क्वेश्चन की लिस्ट है। अभी सार्क का क्विज मैंने प्रोवाइड किया, धीरे धीरे मैं और क्विजेस देने की कोशिश करूंगा।
अब चलिए आगे आ जाते हैं, क्या क्या आपका Strategy होने वाला है। तो सबसे पहले जो मेरे CUET PG batch के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं आपको Strategy बता देता हूँ। देखिए, सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है स्टूडेंट्स का कि वह एक मेंटर पर फेथ नहीं करते। अभी मैंने अपना जेपीएससी का एग्जामिनेशन दिया, झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन का भी पीटी का पेपर हुआ था। मात्र मैंने 15-20 दिन पढ़ाई की, क्योंकि मुझे अपना पढ़ने का टाइम नहीं मिलता, कॉलेज में पढ़ाना पड़ता है, यूएस में पढ़ाता हूँ, बैचेस लेता हूँ, तो अपना पढ़ने का टाइम नहीं मिलता। थोड़ा और इंसान अपने लाइफ में कुछ बेटर करना चाहता है, यू नो लाइक बिल्कुल करना चाहता है। तो मैं भी कोशिश कर रहा था इस बार, तो कोशिश किया तो मैंने एक मेंटर पर फेथ किया। मैं बार बार अपने रिसोर्सेज नहीं चेंज करता। अब यहाँ बहुत सारे रिसो-, जो स्टूडेंट्स हैं रिसोर्सेज चेंज करते हैं, बाद में पछताते भी हैं, क्योंकि मुझे पता है ना, मैं बेवकूफ़ थोड़ी बैठा हुआ हूँ। मैंने 3 बार जेआरएफ जो है क्वाल-, जो है क्वालिफाई किया है, इतने अच्छे परसेंटाइल और इतने अच्छे मार्क्स के साथ। आप अगर कभी जेआरएफ के बारे में जानेंगे तो जेआरएफ जो है वो परदादा होता है। ये जो आप SAU और जो CUET PG का एग्जामिनेशन दे रहे हैं उनका परदादा होता है जेआरएफ का पेपर। जेएनयू में एडमिशन हो जाता है, जेआरएफ क्रैक नहीं हो पाता, बहुत बड़ी बात होती है। तो मैं बेवकूफ़ थोड़ी यहाँ बैठा हुआ, तो मैं पूरा अपना एक्सपीरियंस आपको बैच में दे रहा हूँ। तो इसीलिए आप फिर से मैं बता रहा हूँ, बहुत स्टूडेंट ने मुझे फॉलो किया है, नो ऑलमोस्ट 90% स्टूडेंट्स ने, लेकिन कुछ बहुत ज़्यादा तेज होते हैं, तो बहुत ज़्यादा तेज होना भी कभी-कभी आपके लिए नुकसान करता है। तो यहाँ पे कुल मिला के बात क्या है कि जो PADHO TO AISE का ये जो मेरे बैच स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैं बता रहा हूँ, PADHO TO AISE का इंटरनेशनल रिलेशन के नोट्स को आप एक बार रिवाइज कीजिए। आप लेक्चर्स तो देख ही गए होंगे क्योंकि CUET PG आपने दिया। कॉम्पेरेटिव पॉलिटिक्स के नोट्स रिवाइज कर लीजिए एक बार, वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के नोट्स रिवाइज कर लीजिए, पॉलिटिकल थ्योरी के नोट्स रिवाइज कर लीजिए। ओके, रिवाइज कर लीजिए, आपने समझा ही होगा उसको, आपको समझ के ही रिवाइज करना है। म, हमारे बैच में कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स थे जो बार बार मुझसे पूछते थे सर मैं इसको लर्न कर लूँ। लर्न करने का मतलब आज तक मुझे नहीं समझ में आया। अच्छा, आप लर्न कर सकते हैं बुक्स का नाम, थिंकर्स का नाम, लेकिन आप कॉन्सेप्ट कैसे लर्न करेंगे? कॉन्सेप्ट तो समझने की चीज़ है, इंटरनेशनल रिलेशन, कॉम्पेरेटिव पॉलिटिक्स तो लॉजिकल चीज़ें हैं, मैथ्स के जैसा है, तो उसको लर्न करने के चक्कर में नहीं पड़ना। और हमारे बैच के स्टूडेंट्स आई थिंक आपने बेटर किया है इस बार। उसके बाद आप देखिए, मैंने आप लोगों को SAU के लिए कुछ स्पेसिफिक नहीं प्रोवाइड किया, मैंने आपको बैच में CUET PG पर फोकस किया था और मैंने जामिया मिलिया इस्लामिया पर फोकस किया था। उससे ही सीपीईटी का जो पेपर होता है उड़ीसा में या कॉटन का, वो सब सब क्रैक हो जाएगा। पर CUET PG के बैच के अलावा SAU के लिए कुछ कुछ पढ़ना है तो मैं सबके लिए फ्री अवेलेबल करा दे रहा हूँ। तो आप लोग को मैं अलग से कुछ नहीं प्रोवाइड करूंगा क्योंकि नोट्स मैंने सब वेबसाइट पे डाल दिया है, आप वहीं से होवर करके देख सकते हैं। तो एक बार सार्क नेशंस के जो आपके यू नो लाइक आपके नोट्स हैं उसको पढ़ लीजिएगा वेबसाइट से, और वहाँ पे मैं जो आपको नोट्स देने वाला हूँ कि इंडिया का जो रिलेशन है सार्क नेशन के साथ, India Bhutan, India Nepal, India Pakistan, तो ये सब आप एक बार कर लीजिएगा अलग से।
जो मैंने आपको बैच में नहीं पढ़ा रखा है। उसके बाद विजन पीटी 365 2024 का भी आया नहीं है, मैं इसको देख रहा था विजन आईएएस के वेबसाइट पर, मैंने वेबसाइट का लिंक जो है वो दे दिया है अपने वेबसाइट पे, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मुझे लगता है कि मार्च एंड एंड तक ये लोग जो है ये रिलीज कर देंगे इंटरनेशनल रिलेशन का जो विजन पीटी 365 है। इसको पढ़ने में मुश्किल से 2 से 3 दिन का टाइम लगता है, अगर आप थोड़ा स्लो हैं तो 4 से 5 दिन का टाइम लगेगा। आप इसको थोरोली पढ़ जाएंगे, इसको पढ़ने से आपको काफ़ी बेटर होने वाला है। आप थीम वाइज मॉक जो है PADHO TO AISE का इन टॉपिक्स का, international relation, comparative politics, western political thought, political theory, आप इसको जो है एक बार वापस से अटेम्प्ट कर लें। मैंने अनलिमिटेड अटेम्प्ट आपको दिया था तो कोई दिक्कत नहीं होगा। प्लस में जो आपके Mocks थे, फुल Mocks, वो मैंने काफ़ी टफ सेट कर दिया था क्योंकि 2023 का पेपर CUET PG का टफ आया था, तो मैं टफ के लिए आप लोगों को प्रिपेयर करा जो रहा था, लेकिन पेपर काफ़ी मॉडरेट था, तो उन Mocks में आप ना जाएं, मैं आपको सलाह दूंगा वो Mocks से थोड़ा बचें अभी SAU के लिए, और मल्टीपल रिविजन्स करते जाएं। और फिर से मैं बता रहा हूँ, मैं जो बता रहा हूँ बस उसमें आप स्टिक करके रहें, क्योंकि आपने देखा CUET PG में जो मैंने बोला उसी से क्वेश्चन आए। तो अगर आप खुद से अपना दिमाग लगाएगा तो थोड़ा थोड़ा दिक्कत होगा, अगर आप चार जगह भटकिएगा। एक मेंटर पकड़िए, एक मेंटर को फॉलो कीजिए, ये सब पे लागू होता है, मैं खुद पे भी लागू करता हूँ। जेपीएससी के पेपर में सीएनटी और एसपीटी एक्ट पढ़ना था, दो लैंड रिफॉर्म्स के लॉज हैं हमारे झारखंड से रिलेटेड, तो वो 50 वीडियोस पर है। मैं 50 वीडियो के चक्कर में नहीं गया, एक पकड़ो, एक पकड़ के उसको कंप्लीट करो, राइट, कंप्लीट करो, काम खत्म हुआ, ट्रस्ट करो अपने जो है मेंटर के ऊपर। जो मेंटर आपको पढ़ा रहा है वो बेवकूफ़ नहीं है। तो म-, मैं जैसे पॉलिटिकल साइंस में जानता हूँ तो आप पॉलिटिकल साइंस में मुझे नहीं समझा सकते। तो उसी तरह जो डॉक्टर लगा रखा है अपने नाम के आगे और वो झारखंड में, वो झारखंड हिस्ट्री पढ़ाते हैं, तो मेरी उनके सामने क्या औकात है कि मैं उनको जज करूंगा कि आप C N T S P T कैसे पढ़ाएंगे मुझे। तो बस मैं उनको फॉलो किया और अच्छा रिजल्ट है, बेटर है, सब अच्छा है। अब उसके बाद जो हमारे बैच के स्टूडेंट्स नहीं हैं, मैं उनके बारे में बात करूंगा। देखिए, मैं प्री रिक्विजिट ये मान के चल रहा हूँ कि आपको इंटरनेशनल रिलेशन मालूम है, कॉम्पेरेटिव पॉलिटिक्स आपको मालूम है, आपने कहीं से भी पढ़ रखा है, इससे कोई you know like विवाद का बात नहीं है। आप उसको एक बार अच्छे से थोरोली रिवाइज करें, वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट को, पॉलिटिकल थ्योरी को, कॉम्पेरेटिव पॉलिटिक्स को, इंटरनेशनल रिलेशंस को, क्योंकि आपने CUET PG तो ज़रूर दिया होगा, आपने उसके लिए कहीं से नोट्स बनाए होंगे, आपने कहीं तो कुछ तो रेफर किया होगा, किसी के वीडियोस को रेफर किया होगा, तो आप उसको रिवाइज करें, मल्टीपल टाइम रिवाइज करें। उसके बाद वही आपके लिए भी मैं सेम बताऊंगा, कुछ बुक्स हैं अगर आप रेफर करना चाहें, अगर कुछ टॉपिक आपका नहीं हो रखा तो मैंने आपको अभी बताया ही वेबसाइट पर कि फ्री बुक्स है, यहाँ पे आपको मिल जाएगा अगर आप जाएंगे तो। यहाँ पे SAU sample papers, यहाँ SAU पे जाने से मिल जाएगा, ऐसे SAU पे क्लिक करने से यहाँ पे अगर आप जाएंगे किस वाले में मैंने प्रोवाइड करा दिया भाई, लगता है मैंने नोट्स वाले सेक्शन में प्रोवाइड कराया है। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा तो यहाँ पे नोट्स है, हाँ यहाँ, यहाँ पे देखिए बुक्स है, यहाँ पे आप बुक्स डाउनलोड कर सकते हैं, एक बार उसको देख सकते हैं। अगर आपने कुछ टॉपिक को नहीं पढ़ रखा है तो आपको वहाँ से हेल्प मिल जाएगा। फिर जितने भी नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ इसी वेबसाइट पर, SAU स्पेशल नोट्स, आप उसको ज़रूर कर लेंगे। यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन आपके फंसने की चांसेस हैं, इसको आप ध्यान से करके जाएंगे। ओके, ये सबके लिए मैं फ्री में प्रोवाइड करा दे रहा हूँ और भी मैं अभी यहाँ पे ऐड करूँगा। उसके बाद विजन 365 का जो इंटरनेशनल रिलेशन का जो बुकलेट आने वाला है, पतला सा 100 पेजेस के आसपास का होता है, उसको भी आप डाउनलोड कर लेंगे। उसको डाउनलोड करने का लिंक मैं अगेन आपको बता दूं, यही जो नोट्स वाला सेक्शन है यहाँ पे मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया है। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप सीधे रिडायरेक्ट कर दिए जाएंगे विजन आईएएस के वेबसाइट पे, और यहाँ पे 2024 का आपको पीटी 365 का सारे बुकलेट देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे अभी तक आप देखिएगा तो इंटरनेशनल रिलेशन का नहीं आया, होपफुली बहुत जल्दी आ जाने वाला है, तो ये आप ज़रूर पढ़ के जाएंगे, इससे काफ़ी सारे क्वेश्चन फंसने के चांसेस हैं। उसके बाद आप फ्री क्वेश्चन हमारे वेबसाइट से जो है वो प्रैक्टिस कर लेंगे। मैं 300 से 500 के आसपास क्वेश्चन मैं प्रोवाइड कराऊंगा, आप मल्टीपल रिवीजन करेंगे। और आपने नहीं पढ़ रखा तो देखिए, आप लॉजिकली सोचिए, जो बंदा 6 महीने से पढ़ रहा है, 8 महीने से पढ़ रहा है, जिसने एक कोर्स ले रखा है, काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहा है, और आप अभी 20 दिन में उसी चीज़ को पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं ऐसा नहीं कहता कि आप 20 दिन में नहीं कर सकते, लेकिन आप उसके बराबर नहीं कर सकते। जैसे मैंने, अगर मैं एग्जांपल दूं तो मैंने स्टेट पीसीएस का एग्जाम दिया तो मैंने 20 दिन पढ़ाई करके दिया, तो 20 दिन पढ़ाई करके दिया तो बहुत सारे Seats होते हैं पीटी में क्लियर करने के लिए, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। बट यहाँ आपके 45 Seats है, राइट, तो आपके ऐसे भी प्रोबेबिलिटी काफ़ी कम है। तो ये आप, ये इसको लॉजिकली आप सोचें ना, जो 8 महीने से पढ़ रहा है, मेहनत कर रहा है, जिसने CUET PG में 70 क्वेश्चन करेक्ट करके आए, उसको कॉन्फिडेंस है अपने आप पे, तो वो तो आपसे काफ़ी ज़्यादा आगे है ना। आप कोशिश करके देखें, अगर आपका नहीं भी होता है तो आप इस जर्नी में, आप जब इस पेपर को दीजिएगा SAU का, तो बहुत सारा चीज़ सीख जाएगा जो कि आपको फ्यूचर में काम देगा। तो जीत हार तो लगा रहता है, लेकिन आपको ट्राई करना चाहिए। ऐसा नहीं कि अरे 20 दिन ही बचा हम क्या पढ़ें। हाँ ये तो बात ठीक है कि आप 20 दिन में उतना नहीं कर पाएंगे कि जो 8 महीने से कर रहे हैं, लेकिन कुछ तो आएगा ना जी आपको, कुछ तो सीखेंगे। अरे कुछ नहीं तो 4-5 थ्योरी तो आपको आ जाएगा ना इंटरनेशनल रिलेशन का, बाद में नेट में काम देगा आपको, मास्टर्स में काम देगा। ऐसा होगा कि नहीं होगा, तो इसीलिए आप उसको भी ध्यान में रखें। ओके, अब यहाँ पे आगे हम लोग चलते हैं। यहाँ पे Holi offer है CUET PG 2025 का जो बैच है जामिया मिलिया इस्लामिया। अच्छा एक और बात, मेरे से स्टूडेंट्स पूछते हैं कि मुझे CUET PG का बैच नहीं चाहिए, मुझे जामिया मिलिया इस्लामिया का बैच चाहिए, मुझे SAU का बैच चाहिए। अरे भाई आप ये बताइए कि सिलेबस तो सबका सेम ही है लगभग लगभग, तो जामिया मिलिया इस्लामिया में मैं अगर लिबरलिज्म में पढ़ाऊंगा आपको, तो मैं लिबरलिज्म क्या अलग पढ़ा दूंगा, मैं लिबरलिज्म के थिंकर्स चेंज कर दूंगा, मैं जॉन लॉक के जगह पे क्या पढ़ाने लगूंगा आपको, मैं महात्मा गांधी के बारे में पढ़ाना शुरू करूंगा।
तो लिबरलिज्म आपको जामिया में जो पढ़ना है, CUET PG में भी पढ़ना है, SAU में भी वही पढ़ना है, कॉटन में भी आपको वही पढ़ना पड़ेगा, सीपीईटी में, गुवाहाटी जो यूनिवर्सिटी है वहाँ भी, तो सब जगह तो आपको एक ही पढ़ना है। अलीगढ़ मुस्लिम आप यूनिवर्सिटी का एक एंट्रेंस दे, किसी का भी एंट्रेंस दे, तो आपका कॉन्सेप्ट चेंज हो जाएगा क्या? मैं जॉन रॉल्स के बारे में पढ़ाऊंगा सब में तो मैं अलग पढ़ाने लगूंगा, मैं क्या करूंगा बताइए। हाँ, जामिया मिलिया इस्लामिया के लिए मैंने थोड़ा अलग से थोड़ा और ज़्यादा एफर्ट कर दिया, जो जामिया में पूछा जाता है उसके पेपर एनालाइज कर दिए। मैंने CUET PG का तो बैच ही कर किया, SAU के लिए मैं एफर्ट कर ही रहा हूँ। तो ये क्या होता है कि इसके लिए अलग बैच होगा, उसके लिए अलग बैच होगा, ये मुझे स-, जो है समझ में नहीं आता। अब देखिए पिछले साल जो मेरे स्टूडेंट्स थे, यहाँ मैंने टॉपर का भी लिस्ट लगा के रखा है, आप देख सकते हैं। एक ही बंदे ने CUET PG में जेएनयू भी निकाला, बीएचयू भी निकाला, क्या क्या नहीं निकाला आप ये पूछिए। यहाँ अंकित कुमार की मैं बात कर रहा हूँ, और ये लोग तो जामिया टॉपर्स हैं, हमारे ही बैच के थे सबके सब स्टूडेंट, ये तो SAU में इनरोल हुए थे। अंकित कुमार के बारे में कहाँ चला गया? हमारे एक, आ, CUET PG का शायद मैंने यहाँ इसको लगाना छोड़ दिया। ये सब स्टूडेंट्स जो हैं इन्होंने काफ़ी सारे एग्जाम्स क्रैक किए थे, CUET PG भी किया था, SAU भी किया था, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने मल्टीपल एग्जाम क्रैक किया था। तो मल्टीपल एग्जाम क्रैक करने के लिए आपको अलग-अलग कोर्स पढ़ना पड़ेगा क्या? मैं सेम ही चीज़ पढ़ाऊंगा अगर मैं लिबरलिज्म सोशलिज्म, if I am teaching that for Jamia Millia Islamia, obviously the same should be, you know, like true for the CUET PG and SAU. So there cannot be the different concept, isn't it, if the same topics are being mentioned in your syllabus. So that is another point. So right now there is Holi, like, like, like there is the offer for Holi festival, and I'm also wishing you happy Holi to all of you. आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं ज़्यादा डिटेल के लिए, W W W dot PADHO TO AISE dot in. दस परसेंट का आपको डिस्काउंट है 31 मार्च तक, वैलिडिटी आपको 31 दिसंबर 2025, 24 नहीं 2025, मोर देन 1 ईयर, 2025 तक की वैलिडिटी भी आपको मिलेगी ऑफर में, और 4000 के जगह पे मात्र 3600 का आपको ये बैच अवेलेबल होगा। और आप एक बार रिव्यूज़ अगर देखेंगे तो आप इतना ही जान जाइए कि आप जो 3 साल में और आगे जो 3-4 साल में नहीं सीखेंगे पॉलिटिकल साइंस में, उतना ज़्यादा आपको नॉलेज ये 3-4 महीने पढ़ के प्राप्त होगा और आप एम्पावर्ड फील करेंगे। आपके पास सिर्फ डिग्री नहीं होगी पॉलिटिकल साइंस की, आपके पास नॉलेज भी होगा। और बाद में नेट जेआरएफ में तो ये काम करेगा ही करेगा, ये कोर्स का जो नॉलेज है, और ये पीएसआईआर में भी काम करेगा, आंसर राइटिंग में भी आपको काम करेगा। यू नो लाइक अगर आप अभी भी यूजी में है, सेमेस्टर 5 में, सेमेस्टर 6 में, because you have to study a lot of common topics which are there in the syllabus of CUET PG, Jamia Millia Islamia and so on. So this was the strategy for SAU. Again, you know, I'm appealing, I'm urging to my batch students, ज़्यादा दिमाग मत लगाइएगा। आपने देखा आपके जो मेट्स हैं उन्होंने बहुत अच्छा जो है परफॉर्म करके आए CUET PG में अभी 2024 वाले में। तो अभी जो लोग अभी बोल रहे थे कि सर मैंने फॉलो नहीं किया, सर मैंने रिवाइज नहीं किया, तो मालिक इस बार ज़्यादा मत दिमाग लगाइए, इस बार मेरे नोट्स और ये जितनी चीज़ें मैं बता रहा हूँ उसको करके जाइए और देखिए 45 Seats है तो सबका तो नहीं होगा, बट हाँ बहुत चांसेस है कि काफ़ी लोगों का होगा। अगर हमारे बैच से 8-10 लोग भी सफल हो जाते हैं SAU में तो मैं अपनी जीत मानूंगा, क्योंकि यूपीएससी एस्पिरेंट्स भी you know like CUET PG में और जो ड्रॉपर्स हैं 2 साल 3 साल के वो भी अपीयर करते हैं कि अब कुछ नहीं तो अब प्रोफेसर बनेंगे, SAU में आ जाएंगे, तो काफ़ी टफ कंपटीशन होता है। बट आप लोग काफ़ी बेटर कर रहे हैं, आप चिंता मत कीजिए, आप लोग का भी ज़रूर होगा। और जो बैच के पार्ट नहीं है, जो, जिन्होंने नहीं पढ़ा, कोशिश कीजिए, कोशिश करने से कोई दिक्कत नहीं, आपको कोई मारेगा पीटेगा नहीं, कोई फांसी का सजा नहीं है इसमें। आप आराम से कोशिश कीजिए, कोशिश कीजिए, कुछ नहीं से कुछ सही, अगर आप ठीक ठाक क्वेश्चन बना के सही करके आते हैं तो आपकी जीत है, आपको फ्यूचर में मदद करेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका दिन शुभ हो and all the best for your SAU examinations.